नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। बसंत पंचमी माघ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी के दिन मनाई जाती है। इस दिन माता सरस्वती के साथ साथ कामदेव और रति की भी पूजा करने से बहुत ही अत्यधिक लाभ प्राप्त होता है। दाम्पत्य जीवन में प्रेम बढ़ता है, दाम्पत्य जीवन लंबा और सुखमय होता है। आइए आपको बता देते हैं बसंत पंचमी में किए जाने वाले कुछ उपाय जिन्हें आप करके अपने जीवन की समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। वही विद्या की देवी माँ सरस्वती का आशीर्वाद भी प्राप्त कर सकते हैं। जो भी व्यक्ति पढ़ाई लिखाई में कमज़ोर है या फिर विद्या का अध्ययन कर रहे हैं, उन्हें माता सरस्वती की इस दिन पूजा अवश्य करनी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार सरस्वती देवी ज्ञान का प्रतीक मानी गई हैं और उनकी कृपा से कृपा से मंद बुद्धि विद्वान बन जाता है। यानी जो भी व्यक्ति माता सरस्वती की पूजा आराधना करता है उसे कभी भी किसी भी क्षेत्र में हार नहीं प्राप्त होती, क्योंकि उसकी बुद्धि और ज्ञान इतना बढ़ जाता है, वह हर क्षेत्र में सफलता की ओर चला जाता है। सरस्वती माता की पूजा करने के लिए आप इस दिन माता को पीले रंग की चुनरी अर्पित करें, पीले रंग का भोग लगाएं और पीले रंग की पुष्प जरूर अर्पित करें। साथ ही हल्दी की पांच गांठें, साथ ही आप माता सरस्वती के लिए लड्डू का भोग अवश्य लगाएं। बेसन की बर्फी, बूंदी के लड्डू, बूंदी का प्रसाद अवश्य चढ़ाया जाता है। माता सरस्वती को पीले रंग का भोग बहुत ही प्रिय है और पीला रंग अति प्रिय है। कहा जाता है कि बसंत पंचमी के दिन कटु वाणी से मुक्ति पाने के लिए, वाणी में मधुरता लाने के लिए देवी सरस्वती पर चढ़ी हुई कोई भी भोग की वस्तु ग्रहण करना चाहिए। इससे आपकी वाणी में मधुरता आती है। यदि आप संगीत वगैरह में रुचि रखते हैं, यदि आप संगीत गाना चाहते हैं तो आप प्रातःकाल माता सरस्वती की पूजा में शहद भोग में अर्पित करें और बाद में उस शहद को अपने प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। बसंत पंचमी के दिन अपने मस्तक पर केसर अथवा पीले चंदन का तिलक अवश्य लगाएं। इससे ज्ञान और धन की वृद्धि होती है। साथ ही बसंत पंचमी के दिन किसी भी असाध्य कार्य को पूरा करने के लिए कोई भी कार्य हो, वह उसके लिए आप काफ़ी समय से प्रयास कर रहे हैं और वह पूरा नहीं होता है और आप चाहते हैं कि वह कार्य शीघ्र अतिशीघ्र पूरा हो जाए, तो माता सरस्वती को बसंत पंचमी के दिन मोर पंख जरूर चढ़ाएं और उस मोर पंख को उठा करके तिजोरी में छिपा करके रख दें। इससे आपके घर में धन की वृद्धि होगी, साथ ही आपके कार्य भी पूरे होंगे। जो भी विद्यार्थी हैं इस दिन मोरपंख माता सरस्वती को चढ़ाएं और माता सरस्वती के पास से मोरपंख उठाकर अपनी किताब में या फिर अपने बस्ते में, यानी जिस भी बैग में आप कॉपी किताबें रखते हैं उसमें आप मोरपंख रख लें। इससे आपकी बुद्धि भी तेज होगी, साथ ही मोरपंख से माता सरस्वती का आशीर्वाद आपके साथ हमेशा बना रहेगा। बसंत पंचमी के दिन सिद्धि और लक्ष्मी प्राप्त करने के लिए सिद्धि अष्ट सरस्वती यंत्र गले में धारण करना चाहिए। विद्यार्थी विद्या बुद्धि में अत्यंत तेजस्वी हो जाते हैं। बसंत पंचमी के दिन गहने, कपड़े, वाहन आदि की खरीदारी का भी अति उत्तम फल मिलता है। यदि आप इस दिन खरीदारी करते हैं तो वह लंबे समय तक आपको अच्छा फल देती हैं। इस दिन की गई खरीदारी का सामान जो भी रहता है वह खरीदा हुआ सामान आपको फलता है, उससे आपको लाभ ही प्रदान होता है। इस दिन यथासंभव हो सके तो ब्राह्मणों को दान करना चाहिए, साथ ही विद्यार्थियों को विद्या अध्ययन की चीज़ों का दान करना चाहिए। आज के दिन मंदिरों में जाकर सरस्वती देवी की पूजा के साथ साथ आप कृष्ण भगवान एवं माता लक्ष्मी विष्णु भगवान की भी पूजा करनी चाहिए। कहा जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु माता लक्ष्मी की भी पूजा से विशेष फल की प्राप्ति होती है। इस दिन भगवान के सामने आपको पीले वस्त्र धारण करके ही जाना चाहिए। संभव हो सके तो इस दिन पीले रंग का भोग अर्पित करें, पीले फूल अर्पित करें और आप ध्यान रखें कि गुलाब के पीले फूल भी अर्पित कर सकते हैं। बसंत पंचमी के दिन आप अपने गुरुओं का, बड़ों का, परिचितों का और साथ ही आपके जो भी गुरु और शिष्य रहे होंगे सभी के प्रति आदर एवं सम्मान व्यक्त करना चाहिए। उनसे उनके पास जाकर अभिवंदन करना चाहिए, पैर छूकर आशीर्वाद लेना चाहिए अथवा उन्हें उपहार के तौर पर फूल अथवा आप अपनी तरफ से गिफ्ट भी दे सकते हैं। उनके प्रति आपकी कृतज्ञता व्यक्त करनी चाहिए। यह सच्चे मन से बताए गए वह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण उपाय हैं। इनसे माँ सरस्वती की कृपा आप पर हमेशा बनी रहेगी, साथ ही आपके जीवन में आ रही समस्याओं का भी समाधान होगा। और भी उपाय जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़िए। अधिक से अधिक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और भी उपाय आप तक पहुंच सके। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी।